नमस्कार, हमारे सभी दर्शकों का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। CSC हमेशा कोशिश करता है कि हम अपने इस प्लेटफॉर्म के जरिए ऐसी इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाएं जो ना किसी एक्सपर्ट द्वारा दी गई हो, बल्कि प्रूव्ड हो और किसी ना किसी तरीके से उस पर रिसर्च या काम किया गया हो। हम चाहते हैं कि हमारे दर्शक, चाहे उनमें वीएलईज हो या वीएलईज के कस्टमर्स हो, उन तक सही इंफॉर्मेशन, स्पेशली इस कोविड में सही जानकारी सही तरीके से पहुंचे। आज हम बात करेंगे प्रेग्नेंट महिलाओं के, लैक्टेटिंग महिलाओं की और उनके न्यूबॉर्न बेबीज में कि किस तरीके से कोविड का खतरा उनमें बना रहता है और आयुर्वेदिक इलाज के साथ उनसे वो खतरा किस तरीके से हम दूर कर सकते हैं। इस पे डिटेल जानकारी देने के लिए आज मेरे साथ डॉक्टर भावना द्विवेदी मौजूद हैं। भावना मैम, सबसे पहले आपका स्वागत करना चाहेंगे। Thank you for joining us on this platform.
Thank you very much for having me.
Doctor Bhavna के बारे में बताना चाहेंगे कि she specializes, she is a specialized gynaecologist और इनफर्टिलिटी डिसऑर्डर में उन्हें काफी अनुभव है, काफी एक्सपीरियंस है। उन्होंने BMS state Ayurvedic medical college में लखनऊ से उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी करी और पिछले 16 सालों से वो क्लिनिकली प्रैक्टिस कर रही हैं। गायनाकोलॉजी डिपार्टमेंट में, गायनाकोलॉजी फील्ड में एक्सपर्ट हैं और कई लोगों को, कई पेशेंट्स को पिछले 16-17 सालों से वो अपने अनुभव के साथ लोगों का इलाज करती आ रही है। ये भी बता दें, सिर्फ भारत ही नहीं, देश के कई विदेशों में भी उनके स्टूडेंट्स को वो पढ़ाती हैं, अपना अनुभव विदेशों तक भी शेयर करती हैं। तो इतनी एक्सपीरियंस डॉक्टर का हम आ, स्वागत करते हैं हमारे साथ इस प्लेटफॉर्म पे। तो Doctor Bhavna, जैसे हमने सेशन में कहा कि हम आज प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए जो Lactating Mothers हैं या इन्फेंट जो न्यूली बॉर्न बेबीज हैं, आज उनमें कोविड के खतरे के बारे में बात करेंगे।
Thank you very much.
तो हमें डिटेल में बताएं कि किस तरीके का रोकथाम, बचाव एक प्रेग्नेंट महिला को करना पड़ता है।
हाँ जी।
आपके क्या सुझाव हैं हमारी उन दर्शकों को जो इस वक्त हमें देख रही हैं?
तो I think ये तो काफ़ी सारी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हैं। एक प्रेग्नेंट मदर को थोड़ा सा ये प्रेगनेंसी इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज स्टेट होती है, तो ऐसी सिचुएशंस में जो प्रेग्नेंट मदर है वो बहुत सेंसिटिव होती है, तो uh, उनका पूरा केयर uh, ही अलग तरीके से होता है। She should be you know protected in the house. एक you know regular जो हमारा कोविड अप्रोप्रिएट प्रोटोकॉल है वो तो उनको फॉलो करना ही है, जैसे मास्क पहनना या जिनको नहीं जानते हैं जो बाहर गेस्ट आते हैं उनसे ज़्यादा कांटेक्ट नहीं करना, राइट right? आजकल तो डबल मास्क के बारे में डिस्कस करते हैं that you should be wearing a double mask. और बाकी एक हेल्दी डाइट लेना, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखना, एडिक्वेट स्लीप लेना और खुश रहना with yoga and meditation. So I think that is very important. तो प्रेगनेंसी बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही you know एक एक बहुत ही uh, एक प्रेशियस स्टेज है किसी भी फीमेल की लाइफ में, तो इसीलिए उसके केयर के लिए स्पेशल एक हमारा रूटीन है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे।
जी मैम, तो मैम आप ही के थॉट्स जानना चाहेंगे कि आप डिटेल में हमारी ऑडियंस को, जो महिलाएं स्पेशली हमें देख रही हैं, उन्हें बताएं कि किस तरीके की बचाव और रोकथाम उन्हें करनी चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या सही है, क्या गलत है।
राइट right, uh, तो बेसिकली इस पे स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि प्रेगनेंसी uh, क्या प्लान करना इम्पोर्टेंट है। अगर you uh, no अगर मैं किसी से भी ये क्वेश्चन पूछूंगी तो एक हमारा एक थॉट प्रोसेस होता है कि ये कोई प्लान करने की चीज है, बट अगर मैं आयुर्वेदिक पर्सपेक्टिव से बोलूं तो yes, it should be a planned process. अब uh, क्यों ऐसा है, why do we need a healthy child? क्योंकि हम देखते हैं कि आजकल you know there are growing instances, जैसे लड़ाई झगड़ा देखते हैं, वायलेंस देखते हैं, टेररिज्म देखते हैं, तो एक हमेशा you know एक, एक हमेशा क्वेश्चन मार्क हमारे दिमाग में होता है कि ऐसा क्या प्रोसेस हम प्लान करें, या बच्चे का डेवलपमेंट किस तरह से हो, या प्रेगनेंसी का पूरा प्रोसेस कैसे हो, ताकि जो बच्चा हो वो ना ही फिजिकली हेल्दी हो, वो emotionally, spiritually, you know psychologically भी हेल्दी हो। क्योंकि बच्चे हमारा फ्यूचर हैं, वो फ्यूचर सिटीजन्स हैं। तो आ, कोई भी पेरेंट ये नहीं चाहेगा कि वो बच्चा डिजीज हो, वो डिस्टर्ब्ड हो, वो वायलेंट हो, डिप्रेस्ड हो, खुश ना रहे, एग्रेसिव हो। हम हमेशा चाहते हैं कि हमारा बच्चा फिजिकली भी हेल्दी हो, मेंटली भी स्ट्रांग हो, इमोशनली भी हर चीज से लड़ने के लिए रेडी हो, सोशली भी अच्छा हो और स्पिरिचुअली भी अच्छा हो। तो इसी कॉन्सेप्ट से आयुर्वेदा ने बड़ा एक डिटेल प्लान इसके बारे में एक गर्भाधान संस्कार है जिसके बारे में हम आगे जिक्र करेंगे। तो आ, हम बहुत स्ट्रांगली बिलीव करते हैं कि आयुर्वेदा का योगदान हमेशा से एक हेल्दी सोसाइटी के लिए रहा है, ताकि बच्चे बड़े हों and they should turn out to be a well adjusted adults, जो कि हर माहौल में अपने आप को एडजस्ट कर सकें। सो, इसीलिए दोनों पेरेंट्स को उनका बहुत, पेरेंट्स की, दोनों पेरेंट्स की मेंटल और फिजिकल हेल्थ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है at the time of conception. तो अगर हम सिंपल uh, चार चीजों की बात करें आयुर्वेदा में जिसमें कंसेप्शन के लिए जरूरी है, तो वो होता है ऋतु, मतलब fertility period, that the time when you should plan the pregnancy. The fertility period is basically from tenth day of your menstrual cycle to the seventeenth day, जब एक लेडी का ओव्यूलेशन होता है, जब ओवरी से एग रिलीज होता है और वो कंसेप्शन के लिए रेडी होती है। दूसरा इंपॉर्टेंट एरिया है क्षेत्र, माने क्षेत्र माने यहाँ पे वो फर्टाइल लैंड, जैसे कि फेलोपियन ट्यूब हो गया, ट्यूब पेटेंट होना चाहिए तभी फर्टिलाइजेशन होगा, यूट्रस हेल्दी होना चाहिए तभी कंसेप्शन हो पाएगा। Then the third important point is Ambu. Ambu मतलब वैसे हम उसको जल से कोरिलेट करते हैं, बट यहाँ पे अगर मैं आपको जनरल लैंग्वेज में समझाऊं तो it is the nutritional supply to the foetus, या जो हॉर्मोन्स हैं जो मदर के अंदर फ्लो करते हैं during the entire pregnancy phase. और चौथा होता है बीज, मतलब एक हेल्दी स्पर्म और एक हेल्दी ओवम रिक्वायर्ड है कंसेप्शन के लिए।
तो आयुर्वेद में बहुत इंटरेस्टिंग इसके लिए एक हमारा आयुर्वेदी प्लान है जीवा में, जिसमें हम कपल्स को बुलाते हैं और उनका हम क्लींजिंग और डिटॉक्सिफिकेशन कराते हैं। तो अगर आ, मैं जनरल आपको लेमैन्स लैंग्वेज में एक्सप्लेन करूँ तो क्लींजिंग का या डिटॉक्सिफिकेशन का क्या रोल है, तो उसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि फॉर एग्जांपल हमारे पास एक गाड़ी है, अब वो गाड़ी हम चलाते हैं तो हम उसको साल में दो बार तीन बार उसकी रूटीन सर्विसिंग तो कराते हैं ना। सिमिलरली ये बॉडी भी एक मशीन है, इसकी भी क्लींजिंग इंपॉर्टेंट है, इससे भी टॉक्सिन्स रिमूव होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टॉक्सिन्स यानी आम, और जैसा हम लोग आयुर्वेद में कहते हैं, बड़ा फेमस हमारा, हमारे सर भी कहते हैं कि जहां पहुंचा आम वहां हो गया काम तमाम। तो it is important that the toxins should be adequately and routinely clean from your body. तो उसके लिए एक हमारा पंद्रह दिन का प्रॉपर क्लींजिंग प्रोग्राम होता है। कंसेप्शन से पहले हम पेशेंट को बुलाते हैं, कपल को बुलाते हैं, let me not call them a patient, they are healthy individuals. तो हम कपल को बुलाते हैं और उनको कुछ हर्बल प्रिपरेशंस देते हैं जो कि डिटॉक्सिफिकेशन में हेल्प करते हैं। तो ये हमारा पूरा प्रॉपर पंचकर्मा होता है जिसमें हम पेशेंट को वमन या विरेचन उनकी प्रकृति के हिसाब से प्लान कराते हैं। तो जिसमें पेशेंट को, उनको कपल को बुलाकर हम पहले पूर्व कर्म कराते हैं जिसमें हम ऑयल से मसाज कराते हैं, फिर हम फोमेंटेशन कराते हैं, फिर कुछ हम मेडिकेटेड हर्ब्स देते हैं जिससे कि उनकी बॉडी की क्लींजिंग हो सके, विरेचन हो सके, वमन हो सके और दोष बॉडी से बाहर निकल सके। उसके बाद इस पूरे पैटर्न में there is a proper diet that the patient needs to follow. वो डाइटरी रेजिमेन प्रॉपर होता है, खिचड़ी है, दलिया है, सूप है, लाइट डाइट हम प्रेफर करते हैं और एक प्रॉपर लाइफस्टाइल है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो इस पूरे प्रोसेस का जो बेस्ट पार्ट होता है वो पेशेंट के जो दोषाज हैं वो बिल्कुल बैलेंस हो जाते हैं and the couple is ready for conception. तो कुछ हम हर्ब्स भी देते हैं, दवाइयां भी देते हैं। Of course this is totally under medical supervision. हमारे डॉक्टर्स हैं, we have a trained staff who is performing this. But simple remedy के लिए मैं अगर बताऊं कि इस प्रोग्राम के बाद then हम ये भी एडवाइस करते हैं कि दूध में आप अगर थोड़ा सा केसर ले लें या दूध में अगर आप थोड़ा अश्वगंधा पाउडर ले लें या मेल्स के लिए हम बोलते हैं that you know बनाना के साथ थोड़ा मिश्री अगर ले लें, तो ये सब आपके हेल्दी स्पर्म और ओवम के लिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है, ये हेल्प करता है। अब कंसेप्शन हो गया, कंसेप्शन हो गया तो वो जो लेडी जिसकी प्रेगनेंसी बहुत प्रेशियस है, this is a very important phase of any couple's life, specially the the female partner. पूरे उनकी बॉडी में चेंजेस होते हैं, you know she experiences motherhood, so she is going through a lot at that particular time, you know point of time. तो कैसे उनकी केयर करना है, जो एंटीनेटल केयर की हम बात करते हैं जिसको हम आयुर्वेदा में गर्भिणी परिचर्या कहते हैं। तो इसमें प्रॉपर एक हमारा आहार होता है, प्रॉपर विहार होता है। आप कहीं भी आयुर्वेद में अगर आप बात करेंगे तो आहार विहार पे हम बहुत एम्फेसिस ले करते हैं। हम पथ्य अपथ्य पे बहुत एम्फेसिस ले करते हैं, हम क्या डाइट पेशेंट को देनी है इस पे बहुत ध्यान देते हैं। तो क्योंकि आयुर्वेद में एक बड़ा कॉमन सा सेइंग है कि अपथ्यम किम औषधम, मतलब अगर अपथ्य का सेवन करना है तो फिर औषधि क्यों खानी है। तो इसीलिए आप आहार और विहार पे बहुत फोकस करते हैं प्रेग्नेंट मदर की। तो आ, हमारे यहाँ पूरा नाइन मंथ्स का इसका मासानुमासिक प्लान है कि आप नाइन मंथ्स में you know month wise division है वैसे तो, कि आप फर्स्ट मंथ में क्या खिलाएं, सेकंड में क्या खिलाएं, so on and so forth. लेकिन just to you know cut short और आपको नटशेल में समझाने के लिए मैं आपको बताऊंगी कि आ, कोशिश करना चाहिए फर्स्ट मंथ में समथिंग कुछ मीठा हम दें या something which is cooling to the body, और लिक्विड डाइट प्रेफर करना चाहिए, क्योंकि उस टाइम पे बहुत you know first trimester में बहुत कॉमन प्रॉब्लम्स होती हैं, मोशन सिकनेस होता है, सॉरी मॉर्निंग सिकनेस होता है, then mood swings होते हैं। तो ये सबको ध्यान में रख के uh, चीजें uh, करी जाती हैं। कोकोनट वाटर पेशेंट के लिए अच्छा होता है, फ्रूट जूसेस अच्छे होते हैं, और कुछ चीजें हैं जो हमें अवॉइड करना चाहिए, जैसे बहुत पाइनएप्पल का यूज, पपाया का यूज, शुगर केन का यूज, ये थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। लाइकवाइज थर्ड और फोर मंथ में हम पेशेंट को बताते हैं कि आप दूध के साथ चावल, थोड़ा सा घी या शहद वगैरह मिला के आप ले सकते हैं। घी लेना चाहिए प्रेगनेंसी में, it is very good. घी एक ऐसी चीज है जो कि हम बोलते हैं that it crosses the blood brain barrier, so it is very good for the healthy development of brain of both the mother and the child. So it should be taken preferably cow's ghee. और फ्रूट्स में uh, आपके जो मौसम के फल हैं वो आपको लेना चाहिए। आम खा सकते हैं, थोड़ा बहुत आप coconut water again is very good, थोड़ा वाटरमेलन भी आप ले सकते हैं। Then आपका फिफ्थ मंथ पे जब हम बोलते हैं कि प्रोटीन का अमाउंट बॉडी में अच्छे से जाना चाहिए ड्यूरिंग the pregnancy, तो आयुर्वेद में मीट सूप का भी वर्णन है कि आप मांस वर्धक आहार ले सकते हैं। आपको उस टाइम पे आ, कुछ ऐसी चीजें देनी है। पहले के जमाने में आयुर्वेद में आयरन सप्लीमेंट्स नहीं होते थे, तो हमेशा उन चीजों पे डाइट पे ध्यान दिया जाता था कि ऐसी क्या चीज दें जिससे प्रेग्नेंट लेडी का आयरन मेंटेन रहे। तो आप अनार खा सकते हैं, चीकू खा सकते हैं, एप्पल खा सकते हैं, स्पिनच अगर पालक सूट करता है पालक ले सकते हैं, चुकंदर is very good, आंवला ले सकते हैं, अमरूद ले सकते हैं, ये चीजें आप ले सकते हैं। सिक्स में और सेवेंथ मंथ में कुछ पेशेंट्स को हल्का फुल्का जो प्रॉब्लम होता है उसके हिसाब से, जैसे हम गोक्षुर से साधित घी भी हम एडवाइस करते हैं, क्योंकि पेशेंट्स अक्सर कंप्लेन करते हैं कि लोअर लिम्स में एडिमा हो रहा है, पैरों में सूजन आ रही है। Of course this will be under doctor supervision. और you know अगर सेवेंथ मंथ में ऐसा हमें लगे कि बॉडी में इचिंग है या लोअर लिम्स में स्वेलिंग है, तो थोड़ा सा पानी का और सॉल्ट का इंटेक, बहुत अगर हम पानी पीते हैं वो, और अगर हम नमक ज्यादा लेते हैं तो उस पर थोड़ा रिस्ट्रिक्शन डेफिनेटली होना चाहिए। Then थोड़ा इचिंग होता है बॉडी में तो ऑयल मसाज आप थोड़ा सा कर सकते हैं अपनी बॉडी पे।
Then यवागु जिसको हम बोलते हैं उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। कुछ हर्ब्स हैं जो हम एडवाइस करते हैं, जैसे लोद्र है, पिप्पली है, हनी है मिल्क के साथ। और हम एट्थ मंथ के आसपास हम अनुवासन और आस्थापन वस्ती भी देते हैं। वस्ती इसलिए देते हैं ताकि जो हमारा जो वायु है, पर्टिकुलरली अपान वायु, उसका अनुलोमन हो सके, और वायु का अनुलोमन होगा तो एक नॉर्मल डिलीवरी में हमें हेल्प मिलेगा। अगेन ऐसा नहीं है कि जिन सबका वस्ती करेंगे उन सबका नॉर्मल डिलीवरी होगा, उसमें और बहुत सारे अदर अदर फैक्टर्स भी इन्वॉल्व होते हैं, but this is in general that I want to you know advise. और नाइन्थ मंथ में हम वजाइनल टेम्पोनिंग भी थोड़ा एडवाइस करते हैं ताकि पैसेज थोड़ा स्मूथ हो जाए और डिलीवरी थोड़ा सा कन्वीनियंट हो जाए पेशेंट के लिए। बट मैं फिर कहूँगी this is as per our Ayurveda guidelines, ये हमेशा डॉक्टर के सुपरविजन में करना चाहिए। तो अब ये सारी चीजें थी जो हमें खाना चाहिए। कुछ चीजें ऐसी जो हमें किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए जो नहीं करना चाहिए। तो बहुत अति गुरु जिसको हम आयुर्वेद में बोलते हैं, something which is heavy to digest, जो हजम होने में टाइम लगता है, डाइजेस्ट होने में टाइम लगता है, ऐसे खाने अवॉइड करने चाहिए। जैसे राजमा हो गया, छोले हो गए, उड़द हो गया, इन चीजों को थोड़ा अवॉइड करना चाहिए, हैवी जो डाइट होता है। अति उष्ण जो गर्म चीजें होती हैं, कुछ गर्म मसाले होते हैं जैसे दालचीनी वगैरह हो गया, जो गर्म मसाले होते हैं उनको अवॉइड करना चाहिए। तीक्ष्ण माने जो स्पाइसी फूड हो, बिटर फूड हो, अति तीक्ष्ण फूड को भी अवॉइड करना चाहिए। बहुत मिर्च मसाले वाला खाना नहीं खाना चाहिए। अहित फूड मतलब जंक फूड हो गया, पिज्जा हो गया, बर्गर हो गया, बाहर का खाना हो गया, समोसे कचौड़ी हो गया, मन करता है प्रेगनेंसी में, but you should avoid to an extent ताकि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा रहे और आपकी डाइजेस्टिव फायर स्टिमुलेटेड रहे। विरुद्ध आहार नहीं खाना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मिल्क के साथ फिश लेना या मिल्क के साथ नमक, दूध के साथ नमक, ये सब चीजें नहीं लेना चाहिए। देन कुछ विहार की बातें, आपको इरेगुलर रोड्स पे, जैसे बहुत जर्की अगर रोड है तो उस पे नहीं ट्रैवल करना चाहिए, बहुत स्पीडी व्हीकल्स पे नहीं जाना चाहिए, आपको हार्ड या इरेगुलर सरफेस पे नहीं uh, बैठना चाहिए। देन सेक्सुअल इंटरकोर्स भी अवॉइड करना चाहिए। एडिक्शन बहुत हार्मफुल है फीमेल्स के लिए, तो इंडिया में तो रेयर है, नहीं करते हैं, but then it is important to you know convey कि स्मोकिंग है, वाइन है, सेडेशन का कोई भी चीज़ है, even excessive of excessive of tea and coffee is not good. हमारे यहाँ अल्कोहल का एडिक्शन नहीं होता, सिगरेट का एडिक्शन नहीं होता, बट चाय कॉफी बहुत पीते हैं लोग, तो थोड़ा सा उसका रेस्ट्रिक्शन होता है। देन uh, uh, जो हमारी नेचुरल अर्जेस हैं, जैसे कि you know urine आना या बॉवल मूवमेंट के लिए जाना, उसको कभी रोकना नहीं चाहिए। इवन स्लीप, अगर कोई अर्ज आपको सोने का मन है या आप you know कभी भी अपने नॉर्मल जो चीजें होती हैं उनको कहते हैं, जिसको अधारणीय वेग कहते हैं, जिनको हमें धारण करके नहीं रखना चाहिए, तो उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। आपको अपनी नेचुरल अर्जेस को नहीं रोकना चाहिए। Excessive exercise is not good, आप वॉक कीजिए। Again pregnancy is not a pathology, it's a physiology, it is precious I know, but आप उसमें जो नॉर्मल घर के काम हैं आप सब कर सकते हैं। आपको हैवी वेट नहीं उठाना है, आपको बहुत एक्सर्ट नहीं होना है, लेकिन सिंपल एक्सरसाइजेस आप कर सकते हैं। आप वॉकिंग कर सकते हैं, आप ब्रीदिंग कर सकते हैं डीप, आप प्राणायाम कर सकते हैं। देन uh, एक टेस्ट का बहुत लगातार यूज नहीं करना चाहिए। जैसे ऐसा नहीं है कि मीठा खाने का मन कर रहा है तो मीठा ही खा रहे हैं, क्योंकि उसके कुछ एडवर्स इफेक्ट देखे गए हैं। अगर बहुत मीठा खाते हैं तो ऐसा माना जाता है कि बेबी फैट हो सकता है, उसको डायबिटीज हो सकता है। अगर हम लगातार, कुछ लोग कहते हैं कि मेरा खट्टा ही खाने का मन करता है, तो अगर हम लगातार बहुत खट्टा खाते हैं तो स्किन डिजीजेस का और आई की डिजीजेस का, एलर्जीज का इसका रिस्क रहता है। अगर हम बहुत सॉल्टी खाते हैं तो ऐसा बुक्स में वर्णन है कि you know जो ग्रेइंग ऑफ हेयर होगा बच्चे के केस में ये जल्दी हो जाएगा, या जो फेस पे रिंकल आने वाला जो इफेक्ट होगा वो जल्दी हो जाएगा। अगेन अगर हम अल्कोहल और स्मोकिंग की बात करें फिर से, तो it is important to tell कि you know जो हार्ट का रिस्क होता है, हार्ट डिजीजेस का रिस्क होता है, वो बहुत बढ़ जाता है अगर एडिक्शंस होते हैं। सिमिलरली हमारा फिजिकल और मेंटल you know उस टाइम पीस ऑफ माइंड बहुत इंपॉर्टेंट है। एक लेडी के लिए उसका इमोशनल वेलबींग बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेग्नेंट वो लेडी है, लेकिन हम उसकी कैसे केयर करें ताकि उसको स्ट्रेस ना हो, क्योंकि अगर लेडी को स्ट्रेस है तो जो हम मेडिकली आईयूजीआर कहते हैं, जो, जो इंट्रा यूट्राइन ग्रोथ रिटार्डेशन है, या जेस्टेशनल डायबिटीज, ये जो प्रेगनेंसी में जो डायबिटीज हो जाती है, इसका रिस्क बहुत बढ़ जाता है। बच्चे में कंजेनाइटल इफेक्ट्स होने का बहुत रिस्क बढ़ जाता है। तो कॉफी इंटेक वगैरह से भी देखा गया है कि बच्चे का वजन, जो बच्चा पैदा होता है उसका वजन कम होता है, या addictions you know otherwise also वो फीमेल के लिए ही नहीं बच्चे के लिए भी बहुत हार्मफुल होते हैं, तो हमें इन पर्टिकुलरली बहुत ध्यान रखना है। अब बात करते हैं कि उस लेडी का पूरा माहौल, घर का, उसका डेली रूटीन, आयुर्वेदी आयुर्वेदा में अगर मैं बोलूँ तो दिनचर्या का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। हमारा पूरा दिन कैसे स्पेंड होना चाहिए, हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो जो उस लेडी का घर है वो रेगुलरली फ्यूमिगेट होना चाहिए। आयुर्वेद में हम इसे धूपन कहते हैं, मैं आगे बताऊंगी आपको इसके बारे में, बट To explain in a simple manner, जो आपकी जो, जो कुछ हर्ब्स होती हैं, जैसे नीम की पत्ती हो गई, अगर आपने उसका धुआं कर दिया, थोड़ा सा हल्दी उस पर आपने you know हल्का सा स्प्रिंकल करके, और कुछ आपने कुछ हर्ब्स का या कुछ ड्रग्स का अगर आप धुआं करते हैं तो वो एक नेचुरल डिसइंफेक्टेंट का काम करता है। तो वो ना ही प्रेगनेंसी में करना चाहिए, बट वो पोस्ट डिलीवरी भी जरूर करना चाहिए। कोविड में इट्स वेरी वेरी हेल्पफुल। तो इससे ना ही जो छोटे छोटे इंसेक्ट्स हैं, मस्किटोज हैं, इट्स इट्स
डॉक्टर भावना?
हाँ जी,
जी मैम।
ये म्यूट हो गया क्या?
जी मैम, जी मैम, नहीं नहीं ma'am, please continue.
Alright, second. So we were telling about the fumigation part कि ये करना चाहिए। और uh, दूसरा बेदिंग के लिए, so the pregnant women should take bath regularly. तो उसका जो जो नहाने का पानी है, जो स्नान करने के लिए जो जल होता है, वो भी हम थोड़ा सा उसमें नीम की पत्ती डाल सकते हैं, कुछ एरंड की लीव्स डाल सकते हैं, वातनाशक द्रव्यों से उसको हम साधित कर सकते हैं स्नान के लिए। तो वो उस पेशेंट के लिए बहुत हेल्दी होता है, उसकी बॉडी क्लीन रहती है। देन डेली रूटीन में uh, जो गर्भिणी है या जो प्रेग्नेंट लेडी है, उसको सुबह जल्दी उठकर उगते हुए सूरज को प्रणाम करना चाहिए, फ्रेश एयर में, खुली हवा में घूमना चाहिए, डीप ब्रीदिंग करना चाहिए, you know इससे ना ही आपका पूरा सिस्टम रिजुविनेट रहता है, but somewhere down the line आपके पूरे मेंटल हेल्थ पे इसका बहुत फर्क पड़ता है। Then uh, uh, the patient should be, uh, you know, she should be living in a harmonious atmosphere. घर का माहौल बहुत पॉजिटिव, बहुत खुशनुमा, बहुत अच्छा होना चाहिए। कहते हैं ना, laughter is the biggest medicine, it's the best medicine. तो अगर आप खुश रहेंगे तो आपके बॉडी के हार्मोन्स का फ्लो भी अच्छा रहेगा। और बच्चे की साइकोलॉजी डायरेक्टली डिपेंडेंट होती है मदर की साइकोलॉजी के पे। तो इसीलिए the lady should read spiritual books. मंत्र उच्चारण, ओम का उच्चारण बहुत अच्छा है फीमेल के लिए। देन हम कुछ ड्रग्स की भी बात करते हैं, जो हम uh, कुछ हेल्दी हर्ब्स हैं जो हम पेशेंट्स को एडवाइस करते हैं। जैसे आयुर्वेद में प्रेगनेंसी के लिए फलघृत हम बहुत देते हैं पेशेंट्स को, वो उसका कंजम्पशन बहुत अच्छा होता है, बहुत हेल्दी होता है, and it is good for entire pregnancy. Then हम शतावरी देते हैं। देन कुछ सिम्टम्स जो हमारे होते हैं, जैसे नौशिया वगैरह होता है, एसिडिटी होता है, आंवला वगैरह है, इनका अच्छा रोल है। अगर किसी पेशेंट को कांस्टेंट अबॉर्शंस वगैरह होते हैं तो आयुर्वेद में पुत्र जीवक या शिवलिंगी के बीज इनका भी विधान है। तो ये मैं आपको जनरल थोड़ा सा आइडिया दे रही थी। देन ये तो था प्रेगनेंसी के बारे में कि प्रेगनेंसी में कैसे केयर करना है। अब पेशेंट का डिलीवरी, पेशेंट की डिलीवरी हो गई, अब जो पोस्ट नेटल केयर है that is also an equally important time. वो पीरियड जिसको हम आयुर्वेद में सूतिका काल कहते हैं। So this word is basically you know जो मदर है उसको हम प्रसूता कहते हैं, इसलिए उस पर्टिकुलर पीरियड को हम सूतिका काल कहते हैं। तो अगर मैं मोटे तौर पे उसको समझाऊं तो 45 डेज का period post delivery is very very important, जिसपे first 10 days are extremely important. Delivery होता है उसके बाद you know mother बहुत पेनफुल कंडीशन में होता है, बॉडी में you know back एक बैक एक है, अगर नॉर्मल डिलीवरी है, एपिजियोटमी हुआ तो एपिजियोटमी का स्टिचेस का पेन होता है, अगर सिजेरियन सेक्शन हुआ तो स्टिचेस का पेन होता है, टाके पकने का डर होता है, उसका दर्द होता है। Then बच्चे की भी इक्वल केयर करनी होती है because the child is equally dependent on the mother, और वो ब्रेस्ट फीड उसको एक्सक्लूसिवली कराना पड़ता है। तो then the female is going through a lot in those 45 days. तो वो care is very very important. It is equally important the way we care for the pregnant patient. तो हमें बहुत ही नरिशिंग और लाइट फूड पेशेंट को देना चाहिए। तो इसमें भी आ, मैं आपको कुछ चीजें बताती हूँ। जैसे हम प्रेगनेंसी में जो माँ खाती थी उसका कुछ पोर्शन बच्चा कंज्यूम करता था। डिलीवरी के बाद क्या होता है, मदर की बॉडी की जो वीकनेस हो जाती है और इन सारी चीजों की वजह से, या जो वजाइना से ब्लीडिंग होता है, जो डिस्चार्ज होता है, जिससे यूट्रस का क्लींजिंग होता है, जो टॉक्सिन्स बॉडी से निकलते हैं जिसको लोकिया कहते हैं, उसका बहुत केयर करना चाहिए। मदर बहुत वीक हो जाती है और ऐसे में वात दोष बॉडी में बढ़ जाता है। तो ऐसी चीजें जिनसे वात ना बढ़े उसका खान पान में ध्यान रखना है और उसके अलावा एक न्यूट्रिशियस बैलेंस डाइट मदर को देना है। आप उनको अच्छे माहौल में रखिए, अगेन फ्यूमिगेशन करिए, मदर को आप मसाज कर सकते हैं, baby is also massage and the mother is also massage. तो जनरल स्ट्रेंथ के लिए काम करना चाहिए। जो लोकल पार्ट है, uh, क्योंकि डिस्चार्ज हो रहा है तो उसका क्लीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम उसमें त्रिफला क्वाथ प्रक्षालन बताते हैं कि बेसिकली आप एक चम्मच त्रिफला लीजिए और आप उसको दो ग्लास पानी में बॉईल करके when it is reduce to half, आधा रह जाए, उस गुनगुने पानी से आप अपना जो प्राइवेट पार्ट है उसको क्लीन करिए ताकि वहां पे इन्फेक्शन नहीं हो। जो बॉडी से टॉक्सिन्स निकालने हैं, जो बॉडी से यूट्रस के थ्रू या वजाइना के थ्रू जो आपके फ्लो से जो टॉक्सिन्स निकल रहे हैं उसमें हेल्प करे और आपके एब्डोमिनल क्रैम्प को कम करे, इसके लिए गुड़ बहुत अच्छा है। तो गुड़ का सेवन करना चाहिए। आप पानी में मिक्स करके उसको गर्म करके बॉईल करके और थोड़ा सा सौंठ मिला के अगर आप लेंगे तो आपकी यूट्रस की नेचुरल क्लींजिंग हो जाएगी। कुछ गर्म चीजों का सेवन, जैसे गर्म सूप है या आपने कुछ आपका जो खाना है या जो आपका सूप है उस पर थोड़ा काली मिर्च आपने डाल दिया, अदरक का सेवन, लहसुन का सेवन, ऐसे में कार्डमम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो आप अपने आपकी ना ही उसकी क्लिनजिंग पे हेल्प कर रहा है, but it is also you know it is also improving your digestive fire, उसको भी ठीक कर रहा है, क्योंकि वापस आपको अपने दोषों को वापस बैलेंस में लाके अपनी अग्नि पे काम करना है। अगर आपकी डाइजेस्टिव फायर अच्छी होगी, आपकी अग्नि अच्छी होगी, तो आपके बाद में पाचन अच्छे होने के बाद आपके टिश्यूज अपने आप हेल्दी बनेंगे। तो मॉर्निंग में आप पेशेंट को दलिया दे सकते हैं, ओट दे सकते हैं और ग्रीन वेजिटेबल्स दे सकते हैं, घी दे सकते हैं, मिल्क प्रोडक्ट्स दे सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स दे सकते हैं। It is very important. हमारे इंडिया में तो बहुत कल्चर है, वो सोंठ के और गुड़ के लड्डू बनाए जाते हैं जिसमें ड्राई फ्रूट्स हम डालते हैं, so that is very very good. और जो चीज़ें जिनसे गैस बनती है, जैसे कि छोले हो गए, आलू हो गया, राजमा हो गया, इन चीज़ों को आपको अवॉइड करना है। बाहर के खाने को अवॉइड करना है, फ्रोजन फूड अवॉइड करना है, एक्सेसिव ऑयल इंटेक आपको अवॉइड करना है, एक्सेसिव you know बहुत स्पाइसी चीज़ें जो कि डिफिकल्ट हो डाइजेस्ट होने में, वो चीज़ें नहीं खानी। लघु सुपाच्य आहार आपको लेना है, गर्म पानी आपको पीना है, वो वायु का अनुलोमन करेगा, वो बहुत हेल्पफुल है आपके लिए। Then uh, कुछ आप एक उसमें डिटॉक्स वाटर भी बना, एक सिंपल वाटर भी बना सकते हैं जो कि आपकी डाइजेस्टिव फायर को भी इम्प्रूव करेगा और आपकी बॉडी के डिटॉक्सिफिकेशन में भी हेल्प करेगा। तो जैसे हम हमेशा बताते हैं लोगों को कि आप एक चम्मच जीरा ले लीजिए, एक चम्मच सौंफ ले लीजिए, धनिया ले लीजिए और उसमें थोड़ा सा अदरक आप बॉईल कर लीजिए और वो पानी आधा रह जाए तो आप उसको सिप कर करके आराम से पीजिए। उससे नहीं बॉडी की क्लींजिंग अच्छी होगी बट आपका वापस से metabolism it will be turning back to normal. Then massage is very important. जैसे हम बताते हैं रूटीन मसाज फीमेल का करना चाहिए, उससे भी वायु का uh, वातशमन होता है, जैसे हम बताते हैं कि वात बढ़ जाता है तो। और डाइट में आपको खिचड़ी और घी इसका प्रयोग आपको करना चाहिए। Then रात में आप ब्रेड खा सक आई मीन आप रोटी खा सकते हैं जो गेहूं के आटे की है, और कुछ स्टीम्ड वेजिटेबल्स के साथ या बॉइल्ड वेजिटेबल की जो सिंपल सब्जियां हम बिना ज़्यादा मिर्च मसाले वाली घर में बनाते हैं। आपको दूध अच्छे से पीना चाहिए because you are lactating, तो आपका मिल्क इंटेक खुद का भी बहुत अच्छा होना चाहिए। Then जो फ्रेश फ्रूट्स हैं जो आप खा सकते हैं वो आपको लेने चाहिए। और ये ज़रूर ध्यान देना चाहिए क्योंकि वायु बड़ा है तो it is very important कि आप कॉन्स्टिपेटेड ना हो उस टाइम पर। Then अगर मैं लाइफस्टाइल की बात करूं, यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ मसाज के बारे में और मैं ऐड करना चाहूँगी कि बॉडी मसाज के बाद आपका जो ये स्टमक वाला एरिया है, आप इसको कॉटन के क्लॉथ से टाई कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जो हॉलो स्पेस यूट्रस में क्रिएटेड है वो you know वो अवॉइड होगा और जो वायु वहां पे भर रहा है वो वायु के शमन में हेल्प मिलेगा। तो ये जो पोस्ट डिलीवरी क्रैम्प्स होते हैं या जो बहुत ब्लोटेड फीलिंग होता है, इसमें भी आपको हेल्प मिलेगा। शावर आपको गुनगुने पानी से ही लेना चाहिए, ये ध्यान रखना चाहिए। जैसे मैं पहले भी बता चुकी हूँ, कुछ आप उसमें नीम की पत्ती वगैरह आप डाल सकते हैं, पानी को बॉईल करके गुनगुना करके आप उससे स्नान लीजिए। आप सिट्स बाथ जिसको हम कहते हैं कि आप थोड़ा सा फिटकरी का पानी ले लीजिए और आप गुनगुने पानी में फिटकरी डाल के और आप टब में थोड़ी देर बैठिए। So this will help disinfect your private parts also. Head should be covered most of the times. Then ये तो था पूरा क्या खाएं, कैसे रहें, कैसे आपका डाइट होना चाहिए। अब कुछ मेडिसिन्स के बारे में अगर मैं बोलूं तो हम दशमूल बहुत प्रेफर करते हैं पेशेंट्स को देना। Post pregnancy it is very very good, it is very very beneficial. उसमें वो सारी हर्ब्स हैं जो वायु का, वायु का शमन करेंगी और वो सारी हर्ब्स हैं जो कि दस हर्ब्स हैं दशमूल में अगर मैं बात करूं तो, और जो आपकी पूरी बॉडी का you know it you are getting back to normal. Delivery के बाद आप अपने नॉर्मल नॉन प्रेग्नेंट स्टेट में इन 45 दिनों में आते हैं। तो जो आपका रूटीन का जो रेगुलर आपको जो पेन है, जो आपको डिस्चार्ज है, जो आपको डिस्कम्फर्ट है, उस सब में दशमूल is a wonder medicine. और चूंकि हम ब्रेस्ट फीड करते हैं इस टाइम पे, तो हम पेशेंट्स को शतावरी देना भी प्रेफर करते हैं। अब बात करते हैं बच्चे की। तो जब बच्चे का जन्म होता है उसके बाद it is very important कि उसको प्रॉपर बाथ दिला के उसके एक्सटर्नल ऑरिफिस, ये जो ये वाला एरिया होता है या जो नेजल, और इसको प्रॉपरली क्लीन करना इंपॉर्टेंट होता है। और जो पहली चीज हम आयुर्वेद में बोलते हैं जो बच्चे को देनी चाहिए वो शहद और घी देना चाहिए बच्चे को, मंत्रों के साथ साधित करके देना चाहिए, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। देन uh, अगर मैं बच्चे के डेवलपमेंट की बात करूं तो उस टाइम पे हम हमारे आयुर्वेद में बहुत सारे संस्कार हैं। जैसा मैंने बताया कि गर्भदान भी एक संस्कार है, गर्भधारण संस्कार है, प्रॉपर रिचुअल्स के साथ, सेरेमनी के साथ, प्रॉपर प्लानिंग के साथ किया जाता है। लाइकवाइज बच्चे का हर छोटा माइलस्टोन जो वो अचीव करता है उसमें आयुर्वेद छोटे छोटे पूजा, छोटे छोटे रिचुअल्स, छोटे छोटे संस्कारों के बारे में बात करता है। तो इससे ना ही बच्चे का फिजिकल डेवलपमेंट अच्छा होता है, it is very important that the child should be psychologically strong. तो संस्कार का उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। छोटी छोटी सेरेमनीज होती थी पहले, हम पंडित को बुला के मंत्रों का उच्चारण करके सेरेमनीज करते थे। बच्चा अगर उसके का मतलब हम कर्ण छेदन है तो उसकी सेरेमनी है, उसका नाम लिखा जा रहा है तो भी उसकी सेरेमनी है।
देन अगर वो घर से बाहर जब निकल रहा है उसका भी एक सेरेमनी है, बच्चा पढ़ने जा रहा है उसका भी एक सेरेमनी है, उसके विवाह का भी संस्कार है। सो, इस तरह से आयुर्वेद में सोलह संस्कारों का वर्णन है। तो हर छोटी स्टेज पे, हर माइलस्टोन पे रिचुअल्स के साथ उसको बहुत पॉजिटिविटी के साथ आयुर्वेदा में एक्सप्लेन किया गया है। अब एक छोटा सा पॉइंट जो मैं कवर करना चाहूंगी, जो कि बहुत एक कॉमन पेशेंट्स की कंप्लेन, एक जो अंडर क्वेरी होती है कि हम बच्चा अगर फीड कर रहा है तो हम लैक्टेशन कैसे बढ़ाएं। तो अगर लैक्टेशन बढ़ाने के लिए सबसे पहला कॉन्सेप्ट होता है that you put your child to exclusive breast feeding for six months. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। द मोर यू फीड उतना ज्यादा मिल्क सेक्रेशन मदर के होता है। सो, आपको फॉर्मूला फीड थोड़ा अवॉइड करना चाहिए। This is what I feel. अगर आपको कोई अगर मेजर हेल्थ इश्यूज नहीं है so you should avoid that particularly for six months. आप जितना ज्यादा बच्चे को दूध पिलाएंगे, कुछ हार्मोन्स का सेक्रेशन इस तरह से होता है कि उतना ज्यादा लैक्टेशन फीमेल में होता है। फिर मदर का, मैं बार बार साइकोलॉजी और स्ट्रेस के ऊपर आती हूँ, but that is very important. बार बार इस पॉइंट पे एम्फेसिस लेकर रही हूँ so that I am able to inculcate this one point very very seriously after I close my session कि हमारा एंजाइटी और स्ट्रेस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। वो नहीं कंसेप्शन में हिंडर करता है, दिक्कत करता है, प्रेगनेंसी में दिक्कत करता है, पोस्ट डिलीवरी दिक्कत करता है और लैक्टेशन में भी दिक्कत करता है। सो एंजाइटी और stress should be cut down. Again addictions यहाँ भी अलाउ नहीं करते हैं। आपका मिल्क इनटेक अच्छा होना चाहिए। कुछ चीजें हैं जो मिल्क सिक्रीशन में हेल्प करती हैं, जैसे क्यूमिन सीड्स लेना, जैसे जीरा भुना हुआ है तो आप डेली उसको एक चम्मच सुबह और आप एक चम्मच शाम ले सकते हैं। That helps in you know increasing the lactation. Drumstick या जिसको सहजन कहते हैं वो आप ले सकते हैं। आप उसको लेके उसका जूस एक्सट्रैक्ट करके आप आधा कप पी सकते हैं। गार्लिक का इंटेक भी बढ़ाना चाहिए इस पीरियड में। ये कुछ चीजें हैं। सो आई थिंक uh, ये मैंने एक छोटा सा मेरा एक अंडरस्टैंडिंग था, मुझे लगा जो मासेस को एड्रेस करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। भगवती।
जी ma'am, thank you ma'am, that was in very detail. आपने तीनों फेजेस में हमें बताया कि बिफोर कंसेप्शन, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी और उसके बाद भी मदर्स को बहुत अपना आहार विहार पे ध्यान रखना चाहिए। माहौल कैसा है, बच्चे की अपब्रिंगिंग, बच्चे की साइकोलॉजी पे काफी फर्क पड़ता है। तो मेरे पास मैम इस दौरान कुछ सवाल आए हैं जो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ।
राइट,
सबसे पहले जी मैम, एक पहला सवाल मुझसे पूछा गया है, आ, वही एक बहुत ही कॉमन सवाल है कि जब भी कोई एक्सपर्ट हमारे साथ पास पहुंचते हैं, ये सवाल अक्सर हमें देखा गया कि काफी पूछा जाता है कि एक प्रेग्नेंट महिला को आजकल के जो कोविड के माहौल में क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए।
हाँ जी। हम्म हाँ जी, तो आ, सबसे पहले तो कोविड है, हम सबको पता है, बट प्लीज मेंटली स्ट्रांग रहिए। ये वायरस है, अगर हम मेंटली स्ट्रांग रहेंगे तो शायद हमारी इम्यूनिटी और कहीं गुना बढ़ जाएगी। I understand that pregnancy is a sensitive stage, it is an immunocompromised stage, but having said that, हम कुछ अच्छा डाइट, अच्छे लाइफस्टाइल, अच्छे माहौल से इस सब चीजों से बाहर आ सकते हैं और अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रांग बना सकते हैं। सो, सबसे पहले मैं कहूंगी ईट वेल, आप खाना अच्छा खाइए, आप हेल्दी खाइए। Then number two, plenty of fluids. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी डाइट में वाटर इंटेक अच्छा हो, आप डिहाइड्रेटेड नहीं हो। तीसरा, आपकी नींद पूरी होनी चाहिए, आपका स्लीप एडिक्वेट होना चाहिए। और चौथा, इस टाइम पे मुझे पता है कि you know हमारी हैबिट होती है, हम छोटी चीज के लिए अपने डॉक्टर के पास जाना चाहते हैं, उनसे पूछना चाहते हैं, क्योंकि हमें घबराहट होती है कि ये खाएं, ऐसा करें, ऐसा नहीं करें। I know there are lot of you know questions and queries that come to our mind, लेकिन मैं ये पॉइंट जरूर यहाँ पे कन्वे करना चाहूंगी कि इस पर्टिकुलर टाइम पे unless and until you have any major issue, आप प्लीज टेली कंसल्टेशन एनकरेज करिए। आप फोन से अपने डॉक्टर में टच में रहिए, फोन से आप उनसे बात कर सकते हैं। कुछ विजिट्स तो हमारी पोस्ट प्रेगनेंसी बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, आ, मतलब जब हमने डायग्नोस हुआ कि आप प्रेग्नेंट हैं, उस टाइम पे आपकी तीन चार विजिट्स हॉस्पिटल में बहुत इंपॉर्टेंट है during your entire pregnancy stage, तो वो भी मैं आपको थोड़ा सा समझा देती हूँ। एक विजिट आपका प्रेगनेंसी पे तब होना चाहिए हॉस्पिटल जब आपको लगे कि you are overdue and आपको अपना प्रेगनेंसी कंफर्म कराना है, तो एक बेसिक अल्ट्रासाउंड जरूर होना चाहिए फॉर कंफर्मेशन कि भाई कार्डियक एक्टिविटी आ गया और जेस्टेशनल सैक बन गया। दूसरा, फोर्टीन्थ वीक के बाद एक विजिट होता है जिसमें कुछ बेसिक ब्लड इन्वेस्टिगेशंस के लिए या कुछ सप्लीमेंट्स के लिए डॉक्टर आपको बुलाते हैं, वो आपको जाना चाहिए। तीसरा, 28 टू 38 वीक्स के बाद एक बार जाना चाहिए विजिट के लिए कि बच्चा कैसा बढ़ रहा है, उसकी कैसी ग्रोथ हो रही है, the doctor should examine certainly. और चौथा, फिर आप तब प्लान करिए जब आपको you know you're you're close to labour, जब आपको शो साइन जिसको हम कहते हैं कि थोड़ा सा आपको ब्लीडिंग हुआ या आपको लगा कि हाँ लेबर पेन आ रहे हैं, उस टाइम पे। इसके अलावा अगर आपको कोई मेजर इशू नहीं है, so please avoid going to the hospital. आप अपने घर में ही रहिए, आप अपना ध्यान रखिए। Then it is very important, vitamin D का रोल है, हम देखते हैं कोविड में विटामिन डी के बारे में बड़ी बात होती है, but sunlight is a natural source of vitamin D. तो जो प्रेग्नेंट लेडी है उसके उसका उसके घर में, उसके रूम में वेंटिलेशन बहुत अच्छा होना चाहिए, एडिक्वेट सनलाइट उसके कमरे में आना चाहिए। Then again, I will say good laughter. Laughter is the best medicine. So a positive atmosphere is very, very important at home.
She should indulge herself in simple yoga and meditation. Uh, आधे घंटे के लिए कुछ डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस हैं जो आप कर सकते हैं। आप अनुलोम विलोम कर सकते हैं, आप, uh, भ्रामरी कर सकते हैं, आप ओम का उच्चारण कर सकते हैं, आप डीप ब्रीदिंग कर सकते हैं। This will not only help you, you know, relax your brain, but will also increase your lung capacity. जो आजकल हम सैचुरेशन बहुत देखते हैं ना पल्स ऑक्सीमीटर में, और उससे हमें डर लगता है कि 92 से नीचे नहीं जाए। सो अपनी लंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए नेचुरल वे है, आप प्लीज अनुलोम विलोम करिए। This is very very good. और कुछ, अ, रेमेडीज हैं जैसे च्यवनप्राश लेना अच्छा होता है, फ्यूमिगेशन बहुत अच्छा होता है। आप अगर रूटीन में हफ्ते में 2 बार या 3 बार करते हैं तो वो बहुत अच्छा रहता है। शतावरी है, सितोपलादि है, कुछ रेमेडीज हैं जो हम पेशेंट्स को टाइम टू टाइम एडवाइस करते हैं। जी भगवती जी।
जी डॉक्टर भावना जी, थैंक यू इस सवाल का आंसर करने के लिए। एक दूसरा सवाल प्रेगनेंसी से रिलेटेड मेरे पास आया है कि मॉर्निंग सिकनेस का ध्यान कैसे रखें, या जो महिलाएं मॉर्निंग सिकनेस फील कर रही हैं तो उस दौरान क्या करना चाहिए?
तो मॉर्निंग सिकनेस अगर मैं बोलूँ, this is very very common. हम 85% ऑफ फीमेल में ये कॉमनली देखा जाता है। Like I said, pregnancy is not a pathology, it's a physiology. तो उसको आराम से रूटीन में सिंपल तरीके से सोचना है कि ठीक है, थोड़ा सा नौशिया होता है, सिंपल चीजें हैं। सबसे पहले तो क्या करना चाहिए, जब आप सोकर उठते हैं तो, uh, you know you should not immediately get up from bed. आप उठते हैं, आप उस समय दो बिस्किट खा लीजिए सिंपल से, और उसके बाद आप अपने ये लिम्स का मूवमेंट थोड़ा सा करिए, थोड़ा सा अपनी बॉडी को ये मूवमेंट करने के बाद फिर आप बेड से उठिए। इस रेमेडी से ही बहुत फर्क पड़ता है लोगों को। देन, uh, आयुर्वेद ऐसा भी मानता है कि वात का एग्रीवेशन हो जाता है, तो जो चीजें वात बढ़ाती हैं, मैं बार-बार ये बोलूंगी वो नहीं खानी है। जैसे आप राजमा अगर खा लेते हैं, छोले खा लेते हैं, लेग्यूम्स खा लेते हैं, आप बहुत आलू, मशरूम, ये चीजें अगर खाते हैं तो इनको आपको डाइट पे बहुत स्ट्रॉन्ग फोकस इस टाइम पे देना है। First trimester is very very sensitive, particularly in these type of problems, तो आपको बहुत ध्यान रखना है। देन आयुर्वेदा ये भी मानता है कि ऐसे में दो हृदय, माने कि दो हृदय हो जाते हैं प्रेग्नेंट, अ, फीमेल के, एक, एक हार्ट जो उसका खुद का है और एक हार्ट जो उसके बच्चे का है। तो ऐसे में थोड़ी क्रेविंग्स होती है, कुछ कुछ खाने का मन करता है। So those cravings they should be, uh, you know, they should be taken care. उसको मन चाहा खाना खिलाना चाहिए, घर में बना के खिलाना चाहिए। And, um, uh, coconut water is very good. अगर आपको लगता है तो नारियल का पानी पी सकते हैं। कुछ, uh, अगर आप पुदीने की पत्ती कभी-कभी थोड़ा च्यू करते हैं, even that helps in morning sickness. शिकंजी लेना भी अच्छा होता है, जो हम नींबू चीनी नमक की शिकंजी बनाते हैं, that is also very good. और, अ, फेनल सीड्स का या जो सौंफ होता है उसका बहुत अच्छा रोल है। जैसे आप एक चम्मच सौंफ को आप एक गिलास पानी में रात को भिगो दीजिए और आप मॉर्निंग में उसको सीव कर दीजिए, छान लीजिए और वो पानी आप पी लीजिए। So that is very good for morning sickness. Again I would say अगर बहुत एक्सेसिव वॉमिटिंग है then that could be a medical condition, we call it as hyperemesis gravidarum. तो ऐसे कंडीशन में अगर बहुत उल्टी होती है, बहुत वॉमिटिंग होती है, तो डेफिनेटली हमारा जो बॉडी का सॉल्ट होता है वो डिस्टर्ब होता है, कीटो एसिडोसिस हो जाता है। ऐसे में हमें डॉक्टर को रिपोर्ट करना चाहिए।
जी। अ, मैम एक नया क्वेश्चन मेरे पास है कि मूड स्विंग्स, प्रेगनेंसी में मूड स्विंग्स का कैसे ध्यान रखें?
अच्छा, हाँ जी, तो मूड स्विंग्स तो होंगे because uh, थोड़े हार्मोन, थोड़ा हार्मोन्स डिस्टर्ब होते हैं, थोड़ा प्रोजेस्ट्रॉन का रोल आ जाता है, एस्ट्रोजन का रोल आ जाता है, तो ये मूड स्विंग्स तो बहुत कॉमन है। तो लेकिन इसको भी हम नॉर्मल अगर घर में वातावरण अच्छा रखेंगे, अगर हम ब्रीदिंग एक्सरसाइज करेंगे, अगर हम अनुलोम विलोम करेंगे, भ्रामरी करेंगे, this is very good to relax your brain. You you take my words, it works like wonder. और अगर आपकी नींद अच्छी होगी, आपका डाइट बैलेंस्ड होगा और आप 20 मिनट मेडिटेशन करेंगे। हमारे आयुर्वेद में जीवानंदा प्रोग्राम है जिसमें हम मेडिटेशन के बारे में काफी डिटेल में बताते भी हैं, तो वो हमारी वेबसाइट पे डिटेल्स हैं, आप उसको देख सकते हैं। और अगर बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स हैं आ, तो थोड़ा कभी-कभी काउंसलिंग का रिक्वायरमेंट होता है, डॉक्टर से बात करने की ज़रूरत होती है। सिंपल वॉक अपने पार्टनर के साथ, वो भी बहुत ज़रूरी होता है। आप अपने घर में सबसे अपने इमोशंस को शेयर करें, you know, कब, कब बहुत सारी चीजें अपने तक कन्फाइन नहीं रखना चाहिए। When you share then people discuss, people you know come out with a solution. तो आप फैमिली में अगर कनेक्टेड रहेंगे, आप सोशली एक्टिव रहेंगे, लोगों से बात करेंगे, so you will feel good. तो अपने रूम में मत बंद हो जाइए कि कोविड है, प्रेगनेंसी है, रूम में बंद हो जाती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। आप रिलैक्स होके अपने घर में रहिए if there is no Covid patient around, और आप you know just take it like a normal routine. आप अच्छा खाइए, अच्छा हेल्दी डाइट लीजिए, आप हेल्दी लाइफस्टाइल अडॉप्ट करिए, and certainly you will come out of it.
Ji ma'am. A, ma'am, a, mood swings के साथ साथ हार्ट बर्न की भी अ, शिकायतें प्रेग्नेंट लेडीज अक्सर करती हैं, तो ऐसे में उन्हें क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए?
हाँ जी। So heartburn again is very common with pregnancy, uh, again because of the hormones and also जब बच्चा ग्रो करता है, so this is the, the baby is also pre pressing against the stomach. तो ऐसे केसेस में थोड़ा सा रिफ्लक्स का प्रॉब्लम या एसिडिटी का प्रॉब्लम uh, बहुत कॉमन है। अगेन ऐसे सिचुएशन में आपको बहुत ऑयली और स्पाइसी फूड नहीं खाना चाहिए। आप कुछ भी अगर गर्म खाते हैं, इवन आप चाय का इंटेक आपको बहुत रेस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा अगर आपको एसिडिटी है।
आपको छोटी छोटी फ्रीक्वेंट मील्स लेनी चाहिए। जैसे आपने हर दो तीन घंटे पे कुछ कुछ खा लिया, rather than having you know पूरा पेट भर के अच्छे से खाना खाना और सो जाना, उससे बेटर है have small and frequent meals. Then आप सोने से दो घंटा पहले आप कोशिश करें कि आप कुछ ना खाएं, that would be better. और कोकोनट वाटर का इसमें अगेन बहुत अच्छा रोल है, नारियल पानी ले सकते हैं। धनिए का और सौंफ का पानी हम इसमें बहुत पेशेंट्स को बताते हैं कि आप एक चम्मच धनिया और एक चम्मच सौंफ रात को भिगो दीजिए उसका पाउडर, और सुबह मॉर्निंग में आप छान के उसको पी लेते हैं, सो that also helps. या milk again is a very good antacid, तो आप जो उबला हुआ दूध आपके फ्रिज में है, and when I when we talk of milk in Ayurveda we always prefer cow's milk, तो वो दूध जो है आप उसको निकाल कर और उसमें थोड़ा सा पानी मिला लीजिए और उसको नॉर्मल टेम्परेचर पे आप सिप्स करके लेंगे, so milk is a good antacid, it helps. ज्यादा प्रॉब्लम होने पे ऑफ कोर्स आपको डॉक्टर्स को रिपोर्ट करना चाहिए, you should look forward to meeting your gynaecologist, और आपको प्रॉपर उसके लिए दवाइयाँ चाहिए होंगी, तो वो हम पेशेंट से बात करके ही बताते हैं।
जी जी मैम। मैम, पिगमेंटेशन एक दूसरी शिकायत है जो अक्सर प्रेग्नेंट लेडीज को रहती है, तो इसमें क्या इसका कोई इलाज है या ये जो पिगमेंटेशन है it's a permanent या ये प्रेगनेंसी के बाद चीजें चली जाती है?
हाँ जी। तो प्रेग्नेंट प्रेगनेंसी में जो पिगमेंटेशन होता है उसको हम क्लोएज्मा कहते हैं। जो ये यहाँ पर पर्टिकुलरली इस एरिया में पैच आ जाता है उसको मेलेस्मा या क्लोएज्मा कहते हैं। बहुत सारे केसेस में again this is because of the hormone you know जो अलग अलग प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन की वजह से ऐसा होता है, but most of the cases में वो फेड अवे हो जाता है, काफी हल्का पड़ जाता है पोस्ट डिलीवरी। लेकिन अगर नहीं होता तो ऑफ कोर्स हम कुछ रेमेडीज हैं uh, जो हम यूज कर सकते हैं। आप एलोवेरा जेल उसके ऊपर लगा सकते हैं अगर आपको सूट करता है। Then वो uh, uh, आलू का रस is very important. आप उसको आलू को कद्दूकस करिए और उसका थोड़ा सा रस निकाल लीजिए, और वो रस को धीरे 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 जब आप अपनी स्किन पर टैप करते हैं तो वो धीरे धीरे आप देखेंगे over something which you do should be done continuously. ऐसा नहीं कि आज लगाया फिर चार दिन बाद लगाया। Whatever you do, you do it in a routine manner and then you will be able to see the results. या आपने टमाटर का पल्प लिया और उसमें थोड़ा सा कुकुम्बर है उसको कद्दूकस करके उसका रस निकाला या उसको टैप करके स्किन पे लगाया और थोड़ी देर बाद एक दो घंटे बाद उसको वॉश कर दिया। सो, ये कुछ जनरल रेमेडीज हैं। उसके अलावा कुछ जो मेडिसिन हैं वो हम पेशेंट से डिटेल में बात करके उनके दोषास को अंडरस्टैंड करके फिर हम बताते हैं।
जी मैम, अगला सवाल मुझसे कॉन्स्टिपेशन के बारे में पूछा गया है कि ये भी अक्सर प्रेग्नेंट लेडीज में कॉमन देखा जाता है, तो इसका कोई इलाज है या इसको कैसे मैनेज करें?
अच्छा, बिल्कुल।
कॉन्स्टिपेशन अगर हम बोलें तो प्रेगनेंसी में जो वायु बढ़ने की वजह से बहुत ज्यादा होता है, या जो प्रेग्नेंट फीमेल्स आयरन सप्लीमेंट्स पे होते हैं वो भी एक रीजन होता है कि पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन होता है। तो हमें सिंपल अपनी सबसे पहले तो हम खा क्या रहे हैं, डाइट क्या ले रहे हैं, उसको समझना पड़ेगा कि ऐसी कोई चीज जिससे वात ना बढ़े। जैसा मैं पहले भी अभी कई बार आपको बता चुकी हूँ, अगेन I will say कि लेग्यूम्स हो गया, देन मशरूम्स हो गया, देन पीस है, आलू है, हाँ आपका राजमा है, छोला है, कोई भी वातवर्धक अगर आहार लेंगे तो उससे कॉन्स्टिपेशन बढ़ता है। तो थोड़ा सा डाइट में फाइबर इंटेक अच्छा होना चाहिए, अगर फाइबर अच्छा होगा तो कॉन्स्टिपेशन में हेल्प मिलेगा। देन आपका पानी का इंटेक अच्छा होना चाहिए, you should be hydrated. आप अच्छा पानी दिन भर में पीजिए आठ से दस ग्लास, तो आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा। तीसरा, घी का कंजम्पशन होना चाहिए। It is very important that you consume ghee in pregnancy. आजकल वो बहुत फैट और उसका रिस्ट्रिक्शन है, मतलब people are very conscious about what they eat, but cow's ghee is of course it's very good and it's very healthy. और अगर आपको बहुत ज्यादा कॉन्स्टिपेशन है तो आप दूध में, एक कप दूध में दो चम्मच घी फेंट के अगर आप रात को लेते हैं, so that also helps release your constipation, क्योंकि कॉन्स्टिपेशन वायु की वजह से होता है और हम जो ट्रीटमेंट देते हैं वो स्नेहन देते हैं आभ्यंतर, तो उससे वात का शमन होता है, सो दैट हेल्प्स. या अगर गुलकंद अवेलेबल है तो गुलकंद लेना बहुत इफेक्टिव है कॉन्स्टिपेशन में।
जी मैम। मैम इस वक्त अगर हम कोविड पेंडेमिक की बात करें कि हर महिला को अपने और अपने बच्चे की बहुत टेंशन है, आपने सैनिटाइज की बात करी, धूपन की बात करी कि घर को इस तरीके से आप साफ रख सकते हैं, वायु को साफ रख सकते हैं, तो कोई और तरीका है अपने घर को सैनिटाइज करने के लिए इस कोविड में?
हाँ जी, हाँ जी। हम्म। सैनिटाइजेशन के लिए मैं आपको सिंपल, नेचुरल और कॉस्ट इफेक्टिव तरीका बताती हूँ। आयुर्वेद में इसको हम धूपन कहते हैं। धूपन में क्या होता है, बेसिकली हम पहले के जमाने में क्या होता था, बारिश का मौसम होता था, या फिर अगर लेडी प्रेग्नेंट है या पोस्ट डिलीवरी बच्चा छोटा है, जिसको हम नियो नेटल पीरियड कहते हैं, ऐसे केसेस में हम उसका कमरा फ्यूमिगेट करते थे। कैसे करते थे कि जो सिंपल ड्रग्स हैं जैसे गुगुल है, नीम है, कुटकी है, जटामासी है, हल्दी है, कपूर है, उसको अगर हम उसको जलाकर उसका धुआं उसका धुआं करते हैं अगर रूम में, उसको पूरे रूम को फ्यूमिगेट करते हैं, तो ना तो केवल it will help in the COVID nineteen times but it will also help disinfect the entire room. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नेचुरल एयर प्योरीफायर है और ना ही नेचुरल एयर प्योरीफायर है, it creates a positive vibes in the entire house. तो एक और तरीका दूसरा हो सकता है, या तो आप नीम की पत्ती को क्रश करके उसका धुआं भी कर सकते हैं, बहुत आराम से अवेलेबल हो जाएगा, आपको मिल जाएगा आराम से। दूसरा तरीका है, ये जो गाय का उपला होता है, That is also, जब आप उसको जलाते हैं तो बोलते हैं कि that is also, उसके बर्निंग से it is very very rich in oxygen, help करता है वो। तो उस पर आप थोड़ा सा कपूर को क्रश कर लीजिए, थोड़ा सा उसमें सिंपल लौंग, अजवाइन, हल्दी, ये चीजें अगर आप डाल के उसका धुआँ करेंगे कमरे में तो फ्यूमिगेट हो जाएगा। लेकिन ये ध्यान रखना है कि जिस समय आप फ्यूमिगेट कर रहे हैं उस टाइम पे रूम जब फ्यूमिगेट हो रहा है तो उस टाइम पे थोड़ा सा बच्चे को और माँ को अलग कर दीजिए, क्योंकि कुछ लोगों को थोड़ा सा उससे धुएँ से कफिंग या ये प्रॉब्लम ना हो जाए, तो उस टाइम पे आप अलग करके कमरे को फ्यूमिगेट करके then you can have the lady and her child inside the room.
Ji ma'am. Ma'am अब स्ट्रेस की बात करते हैं। आपने कहा कि महिला को खुश रहना चाहिए, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि माहौल ऐसा है, स्पेशली पेंडेमिक में लोग अकेले रह रहे हैं, परिवार से दूर रह रहे हैं, तो स्ट्रेस को कैसे दूर रखें?
हाँ, बिल्कुल। हाँ जी।
कोई अगर आप महिलाओं को खुश रहने के लिए बता सकती है तो।
नहीं, बिल्कुल, महिलाओं का सेशन है, उनको खुश करना बहुत जरूरी है। तो स्ट्रेस रिलीफ करने के लिए सबसे पहले तो हमारा थॉट प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। स्ट्रेस जिन चीजों से होता है उन चीजों को दूर रखिए, आ, उन चीजों से दूर रहिए। आपको नॉलेज होना चाहिए what is happening around you, but यही नहीं हो कि आप पूरे दिन टीवी में सिर्फ वही न्यूज देख रहे हैं कि कितने कोविड के पेशेंट्स हो गए, कितने रिकवर हो गए, कितनों को ऑक्सीजन नहीं मिला, कहाँ आईसीयू नहीं हुआ। That is not your cup of tea. वो अपना गवर्नमेंट उस पर काम कर रही है, doctors are taking adequate care, they are taking adequate precautions. Pregnant lady को इस तरह की न्यूज से थोड़ा दूर रखना चाहिए, क्योंकि आप उसमें कुछ कर नहीं सकते। Your contribution as an individual would be कि आप अपने आप को हेल्दी कैसे रखें। So first of all you should be organised. अगर आपका रूटीन डिसिप्लिन्ड है, आपका पूरा लाइफस्टाइल डिसिप्लिन्ड है और आप ऑर्गेनाइज्ड हैं, so half of the stress is gone. Second, you have to take a healthy diet. तीसरा, again I would lay very strong emphasis on yoga and meditation here. बहुत ज्यादा उस पर फॉलो करना है। आप अगर आधा घंटा ये काम करते हैं, आधा घंटा ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज, योगा और आधा घंटा मेडिटेशन, आप देखेंगे आपको बहुत फायदा मिलेगा उससे। देन आपकी जो भी हॉबीज हैं, मैं ये जरूर बोलती हूँ, ये एक लॉकडाउन वाला ऐसा टाइम है जहां पर आपको जिन चीजों के लिए टाइम नहीं मिलता था, अब आज उन चीजों के लिए टाइम है आपके पास, आप थोड़ा अपने लिए भी टाइम निकाल सकते हैं। So indulge in your hobbies. किसी को पेंटिंग का शौक होता है, कोई म्यूजिक बहुत अच्छा करता है। So when you you know spend time with yourself, that is also wonderful experience, और उसमें आपका स्ट्रेस लेवल बहुत कम होता है। Then you should connect with people. आप लोगों से बातचीत करिए, आप सोशली एक्टिव रहिए, हंसिए बोलिए। लेस यूज ऑफ गैजेट्स। आप जब सोने जाते हैं तो मैं हमेशा पेशेंट्स को बोलती हूँ, दो घंटा एक घंटा पहले आपके हाथ में मोबाइल और आपके कमरे में टीवी का रिमोट आपके पास नहीं होना चाहिए। अगर आप गैजेट्स का यूज कम करते हैं, आप मेंटल एट पीस रहते हैं, रेडिएशंस के हार्मफुल इफेक्ट से भी आप अपने बच्चे को बचाते हैं। So it is very important. Then कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, एक जनरल वॉक, ये सारी चीजें। फिर अगर बहुत स्ट्रेस है तो फिर जरूर डॉक्टर से बात करना चाहिए। फिर हम ऐसे में कुछ हम हर्ब्स ऐड करते हैं जो आपके ब्रेन को रिलैक्स करें। uh, ये ये चीजें हम इसमें एडवाइस करते हैं पेशेंट्स को।
जी मैम। मैम, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए कुछ आयुर्वेद में है, क्योंकि स्पेशली कोविड में हमने देखा गया कि जिन लोगों की इम्यूनिटी स्ट्रांग है, कोविड ने उन्हें उतना परेशान नहीं किया बजाय लो इम्यूनिटी वाले लोगों से। तो ऐसे में प्रेग्नेंट लेडीज अपनी इम्यूनिटी कैसे बढ़ा सकती है?
बिल्कुल। हाँ जी, I think Bhagwati, this is a very very important question and I would certainly want to address this point. Ayurveda बहुत अच्छा काम कर रहा था, कर रहा है और हमेशा करता रहेगा इम्यूनिटी पे, क्योंकि हमारा जो एक आयुर्वेद का प्रयोजन ही ये है, स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम चा। माने पहले जो स्वस्थ व्यक्ति है उसके स्वास्थ्य की रक्षा करना इंपॉर्टेंट है। आपकी जनरल हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आप रोगी ना हो, और जब आप रोगी होंगे तो फिर उसका इलाज उस तरह से होगा। तो जनरल हेल्थ के लिए सिंपल सिंपल चीजें हैं। आपका number one, it is very important, I would again say here, please get organise and please have a discipline routine. ये बहुत साइकोलॉजिकली भी आपको you know balance करके रखता है। दूसरा कुछ uh, जैसे uh, गिलोय का सेवन, तुलसी का सेवन, आप जो चाय बनाते हैं उसमें आप अदरक डाल सकते हैं। This I am addressing for general general public. आप अदरक डाल सकते हैं, तुलसी डाल सकते हैं, आप थोड़ा सा काली मिर्च डाल सकते हैं, लौंग डाल सकते हैं, इलायची डाल सकते हैं, ये कुछ दालचीनी डाल सकते हैं। ये कुछ ऐसी ऐसी हर्ब्स हैं जिनको आप अगर स्पाइसेस हैं इनको यूज करेंगे अगर, तो ये आपके लिए नेचुरली आपके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसको ये हेल्दी बनाने में हेल्प करेंगी। दूसरा, च्यवनप्राश जरूर खाना चाहिए। Vitamin C intake is also advised by the ICMR guideline. और आयुर्वेद में च्यवनप्राश बहुत नेचुरल वे है इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए, जरूर हर घर में होना चाहिए। हम जीवा में हमने बच्चों के लिए भी च्यवनप्राश बनाया है, या बच्चों के लिए भी एक you know immunity booster एक टॉनिक बनाया है जिसको हम बाल ओजस कहते हैं, जो कि आपकी इम्यूनिटी में हेल्प करता है। कुछ ऐसी चीजें जरूर लेनी चाहिए हमें जिससे कि हमारा डाइजेस्टिव फायर बढ़े, जो हमारी अग्नि है, ताकि जो भी हम खाते हैं वो प्रॉपर तरीके से डाइजेस्ट हो, प्रॉपर तरीके से मेटाबोलाइज हो और हेल्दी टिश्यूज बॉडी में बनाए। तो कुछ स्पाइसेस जैसे क्यूमिन ऐड करना, जिंजर ऐड करना, धनिया ऐड करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जनरल पब्लिक के लिए अश्वगंधा इज अमेजिंग, जरूर इसको आप ले सकते हैं अगर कोई you know कोई अंडरलाइंग मेडिकल पैथोलॉजी ना हो तो, but ashwagandha is very good. Then आपके वार्म सलाइन गार्गल्स, आप नमक हल्दी का गरारा करिए, ये तो कोई भी कर सकता है। आप स्टीम लीजिए, आप स्टीम में पानी में आप थोड़ा सा उसमें हल्दी डाल सकते हैं, थोड़ा सा तुलसी की पत्ती डाल सकते हैं, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. आप नहाने के पानी में नीम की पत्ती डाल के बॉईल कर सकते हैं, आपकी जनरल you know body की क्लीनिंग में बहुत हेल्प करेगा। देन uh, अगर मैं रेस्पिरेटरी हल्का फुल्का उसकी बात करूं कि जो इन्फेक्शंस बच्चों को कभी-कभी हो जाते हैं या जो एलर्जिक हैं उनके लिए आप शितोपलादी ले सकते हैं। एक चम्मच शितोपलादी चूर्ण आप हनी के साथ ले सकते हैं। आप हमारे यहाँ गिलोय घन वटी है, महासुदर्शन वटी है, हमारे यहाँ जीवा हमने तुलसी और गिलोय कैप्सूल्स भी बना रखे हैं, जूसेस भी हैं, ये आप ले सकते हैं अपनी जनरल हेल्थ के लिए। देन इसमें नस्य का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो नस्य में आप नाक में दो बूंद अणु ऑयल का, या अगर अणु ऑयल नहीं है तो आप गाय का देशी घी भी डेली मॉर्निंग में अगर दो बूंद डालेंगे नाक में, so that is very very helpful. ये जनरल लोगों के लिए मैं बता रही हूँ कि इसको हम प्रतिमर्श नस्य कहते हैं आयुर्वेद में। अगर आप इसको करेंगे तो आपकी जो जो you know mental health के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आयुर्वेद में कहा है कि नासा ही सिर का द्वार है। अगर आपको ब्रेन तक कोई मेडिसिन पहुंचानी है तो वो नाक के थ्रू अगर आप पहुंचाते हैं तो इट इज इफेक्टिव. सो प्रतिमर्श नस्य is very very important, इधर विद अणु ऑयल और विद काउज घी। देन आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हमारे पास जीवा में इम्यूनिटी पैक्स भी अवेलेबल हैं, हमने कस्टमाइज्ड बनाए हुए हैं ताकि पेशेंट्स की इम्यूनिटी में हम वो पूरा पैक देते हैं, उसमें काफ़ी चीज़ें हैं, गिलोय तुलसी का जूस भी है, कैप्सूल्स भी हैं, गिलोय घनवटी भी है, च्यवनप्राश भी है, सैनिटाइजर भी है, ताकि ये सारी चीज़ें आपको हेल्प करें।
जी
और ओजस कैप्सूल भी हमारे यहाँ है जो हम इम्यूनिटी पे स्ट्रांगली काम करते हैं। तो लाइफस्टाइल आप अपना मैनेज करिए, अपना रूटीन आप पूरा डिसिप्लिन बनाइए, अपना लाइफस्टाइल डिसिप्लिन बनाइए, और आयुर्वेदा है आपको पूरा हेल्प करने के लिए और गाइड करने के लिए।
जी मैम, एक लास्ट प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहूंगी। आ, आपने योग और ब्रीदिंग एक्सरसाइज पे बहुत एम्फेसिस, बहुत ज्यादा फोकस किया है।
हाँ जी,
हमने ये भी देखा है कि कोविड पेशेंट्स जो अपने लंग्स का ध्यान रखते हैं ब्रीदिंग या योग से, उनमें कोविड की इतनी परेशानियां नहीं होती हैं बजाय आम लोगों में।
हाँ जी, हम्म,
तो प्रेग्नेंट लेडीज में योग का कितना इंपॉर्टेंट है, ब्रीदिंग एक्सरसाइज कैसे करें, क्या अगर कोई योग एक्सरसाइज आपने कुछ बताया, अगर कुछ और योग एक्सरसाइज आप बता सकते हैं यहाँ तो।
बिल्कुल। तो योगा एक्सरसाइजेस में भगवती मैं यही बोलूँगी कि आप थोड़ा सिंपल स्ट्रेचिंग वाली जो एक्सरसाइजेस हैं, कुछ प्रेगनेंसी वाले पर्टिकुलर आसन होते हैं, जैसे सिंपल स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस आप कर सकते हैं कि ऐसे अपने हैंड को ऐसे करना, फिर सूक्ष्म व्यायाम ऐसे अपने फिंगर्स को, अपने लिम्स को ऐसे घुमाना, फिर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाना, सिमिलरली अपने लोअर लिम्स में पैर को आगे पीछे ऐसे घुमाना एंड देन उनको रोटेट करना, कुछ ऐसे करके स्ट्रेचिंग करना, राइट। अनुलोम विलोम आप कर सकते हैं, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। मैं फिर कहूँ कि अनुलोम विलोम करने से आपका लंग का सैचुरेशन, आपकी लंग की कैपेसिटी मेंटेन रहती है। तो योगा और ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस के बारे में मैं हमेशा इसलिए कहती हूँ क्योंकि ना ही वो आपको फिजिकली स्ट्रांग बना रहा है, बल्कि वो आपको मेंटल और स्पिरिचुअल हेल्थ पे भी बहुत हेल्प कर रहा है।
आपको योगा करने से, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करने से आपका ब्रेन रिलैक्स रहता है, आपको अपने आप अच्छी नींद आती है। देन आप, नींद से मुझे याद आया, आप कुछ ऐसा भी कर सकते हैं, प्रेग्नेंट फीमेल्स को अगर नींद का प्रॉब्लम हो, आप सिंपल सा देसी घी लीजिए और आपके जो पैरों के तलवे हैं आप उस पर उसको ऐसे रब करिए। So once you rub them, आप देखिए आपको अच्छी नींद उससे आती है। और देन आप प्रेग्नेंट है तो ऑफकोर्स आप हर समय प्रोन पोजीशन में नहीं लेट सकते, लेकिन uh, ये भी हेल्प करता है डीप ब्रीदिंग में। Then meditation is very important. General public के लिए मैं बोलूँगी कि अगर आपको बीपी है या आपको डायबिटीज है तो प्लीज आपको उसको कंट्रोल में रखना पड़ेगा। अगर आप पाँच मिलीमीटर ऑफ मर्करी भी अपना ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रख सकते हैं तो आपका कार्डियक रिस्क या आपका हार्ट अटैक का खतरा कई गुना टल जाता है। So this is very, very important. Do spare some time for yourself and do plan yoga and breathing exercises in your daily routine.
Ji doctor Bhavna, thank you so much for answering all our queries. I am sure जितने भी लोगों ने सवाल पूछे होंगे, जितने भी लोगों के दिमाग में क्वेश्चंस चल रहे होंगे कि प्रेग्नेंट लेडीज को इस कोविड में कैसे ध्यान रखें अपना और अपना बच्चे का कैसे ध्यान रखें, उन सभी को क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए thank you doctor Bhavna.
हाँ जी। Thank you, Bhagwati. Thank you for having me here. Thanks a lot.
जी, इसके साथ ही हम आपको यहाँ बताना चाहेंगे कि डॉक्टर भावना ने कुछ मेडिसिन के नाम दिए। इसके अलावा जीवा आयुर्वेदा इम्यूनिटी किट इस वक्त हमारे डिजी सेवा पोर्टल पे उपलब्ध है। बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट रखी गई है जो मार्केट से आपको कम दाम में मिलेगी। आप आज ही वो चेकआउट करिए, देखिए वो मेडिसिन और अपने और अपने परिवार के लिए आज ही ऑर्डर करिए। तो थैंक यू डॉक्टर भावना, हम थैंक यू आपके इस एक्सपीरियंस का, आपने इस इतने पॉइंट्स हमारे साथ यहाँ पे साझा किए, एक एक चीज इतनी डिटेल में बताई, चीजों के नाम बताए जो मोस्टली हमारे घर के किचन में मिल जाते हैं, जैसे हम अपने और प्रेग्नेंट लेडीज अपने और अपने बच्चे का ध्यान रख सकती हैं। और ये भी बताने के लिए कि घर का माहौल उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना खान पान। तो खुश रहिए, अपने आसपास के लोगों को खुश रहिए। जो पुरुष इस वक्त हमारे दर्शक इस वक्त देख रहे हैं, कोशिश करिए कि जो आपकी वाइफ्स हैं, आपके पार्टनर्स हैं, इस वक्त खुश रहें। पेंडेमिक की सिचुएशन में उन्हें स्ट्रेस फ्री रखिए। आप उतना ही योगदान कर सकते हैं जितना एक महिला का है, आप भी उन्हें खुश रखने में मदद करिए। तो इसके साथ ही thank you ma'am, thank you for your feedback, thank you for your answers, और थैंक यू हमारी हेल्थ टीम का जिस जिन्होंने इतना इंफॉर्मेटिव सेशन ऑर्गेनाइज करवाया। Thank you for your initiative and we expect कि हमारे इसी तरीके से एक्सपर्ट्स हमारे इस प्लेटफॉर्म पे आएंगे और आपकी क्वेरीज का जवाब देते रहेंगे, ताकि कोविड के जो मिथ्स हैं, क्या करें क्या ना करें, सही तरीका क्या है, उन सबको आपको एक एक्सपर्ट्स के थ्रू राय मिलती रहे। तो इसके साथ ही हम ये सेशन यहाँ खत्म करते हैं। कोशिश करेंगे ऐसे ही एक्सपर्ट्स के साथ आपको जरूर मिलाते रहे। Thank you doctor Bhavna, thank you.
Thank you so much.
Ji ma'am.
Thank you for calling me. I think you are doing a wonderful job. It is very important to spread awareness in the people in COVID pandemic times. And uh, doctors का इस तरह से इंटरेक्शन uh, बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पेशेंट मोटिवेटेड रहते हैं और थोड़ा सा उनको जो स्ट्रेस है इस चीज़ों को लेकर कोविड uh, टाइम्स में वो कम होता है। So that's a wonderful job that you are doing.
Thank you ma'am. हमारी कोशिश यही है कि एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म के जरिए हम कई वीएलईज और उनके कस्टमर्स लोगों तक पहुंच सके जो इस वक्त डॉक्टर्स के पास नहीं जा पा रहे, उनको यहाँ बैठे टेली कंसल्टेंट एक तरीके से टेली प्लेटफॉर्म के जरिए उन्हें एक राय, एक एक्सपर्ट के थ्रू एक सही तरीका मिलता रहे कि जीवन शैली में क्या चेंजेस करने चाहिए। तो हमारी कोशिश दोबारा चलती रहेगी।
बिल्कुल।
हमें दीजिए इजाजत, घर पे रहे, स्वस्थ रहे, सुरक्षित रहे। नमस्कार।
नमस्कार।